आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो है एकदिष्ट अधिमान, जिसे इंग्लिश में कहे तो मोनोटोनिक प्रीफरेंस। तो देखिए एकदिष्ट अधिमान हमें क्या बताता है, इससे हमें क्या जानकारी होती है। देखिए, उपभोक्ता अधिमानों के विषय में, यानी कि उपभोक्ता के प्रीफरेंस, उसके पसंद के विषय में यह मान लिया जाता है कि अगर किन्हीं दो बंडलों दो बंडलों में, जैसे कि एक्स वन एक्स टू और वाई वन वाई टू, देखिए दो बंडल लिए हैं एक्स वन एक्स टू और वाई वन वाई टू, इन दोनों बंडलों में एक्स वन एक्स टू बंडल में कम से कम एक वस्तु हो और वाई वन वाई टू की तुलना में अन्य वस्तु की कम मात्रा ना हो। देखिए ध्यान से, एक्स वन एक्स टू एक bundle, Y one Y two दूसरा बंडल। तो यदि एक्स वन एक्स टू में कम से कम एक वस्तु अधिक हो और दूसरी वस्तु जो होगी वाई वन वाई टू से कम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, पुनः समझाना चाहूँगा, दो बंडलों एक्स वन एक्स टू और वाई वन वाई टू में एक्स वन एक्स टू बंडल में कम से कम एक वस्तु जो हो क्या होना चाहिए, वाई वन वाई टू से अधिक होनी चाहिए, और वाई वन वाई टू की तुलना में अन्य वस्तु की कम मात्रा ना हो। जैसे यहाँ देखिए, ये चार और पाँच एक बंडल है, पाँच और पाँच दूसरा बंडल है। तो पाँच पाँच जो है इसको चलिए हम लोग एक्स वन और एक्स टू मानते हैं, और चार और पाँच को क्या मानते हैं, वाई वन वाई टू। ये वाई वन है और वाई टू है। तो गौर से देखिए, इन दोनों बंडलों में यहाँ चार है, यहाँ पाँच है, एक वस्तु अधिक है और दूसरा वस्तु देखिए पाँच पाँच बराबर है। तो अब देखिए इन दोनों बंडलों में उपभोक्ता क्या होगा, इसे जो पाँच पाँच है उसको ज़्यादा वो पसंद करेगा, इसे ही वो स्वीकार करेगा, यानी पाँच पाँच को उपभोक्ता अधिमान देगा, प्रीफरेंस इसी को देगा। चलिए अब दूसरा में देखते हैं, अगर उपभोक्ता चार पाँच और पाँच छः बंडल में, सॉरी चार छः बंडल में बात करेंगे, चार पाँच एक बंडल है और दूसरा बंडल है चार छः, तो फिर पुनः देखिए चार चार बराबर है, यहाँ पर देखिए छः अधिक है, तो देखिए दूसरी वस्तु जो कम नहीं है और एक वस्तु देखिए छः बड़ी है, इसका मतलब अब इसमें उपभोक्ता इसे प्रीफरेंस देगा चार और छः को, तो इसे ही कहते हैं एकदिष्ट अधिमान।
तो x1 x2 को अधिमान देता है, मतलब देखिए अभी जो समझाए थे किसको, मतलब जिसमें एक वस्तु अधिक हो और दूसरी वस्तु कम ना हो। अधिमानों के इस प्रकार को एकदिष्ट अधिमान कहा जाता है। इस प्रकार के अधिमान को क्या कहा जाता है? एकदिष्ट। यदि उपभोक्ता किन्हीं दो बंडलों में से उस बंडल को अधिमान देता है जिसे इन वस्तुओं में से कम से कम एक वस्तु की अधिक मात्रा हो, जो पहले बता देते थे, दो बंडलों में से एक बंडल, दो बंडलों में से एक वस्तु जो अधिक है तथा दूसरी वस्तु क्या है कि उसकी मात्रा कम ना हो, तो जिसमें एक वस्तु अधिक है और दूसरी वस्तु कम ना हो तो उपभोक्ता उसी को अधिमान देगा। इसे सिंपल शब्दों में देखिए यहाँ लिखा हुआ समझाते हैं। एकदिष्ट अधिमान का अर्थ है कि उपभोक्ता एक वस्तु की कम मात्रा की तुलना में अधिक मात्रा को ज़्यादा अधिक पसंद करता है। मतलब उपभोक्ता हमेशा अधिक मात्रा को अधिक, अधिक मतलब क्या कहते हैं, पसंद करता है, उसे अधिमान देता है। सदैव उपभोक्ता क्या करता है न, पहले कंपेयर करता है, जिसकी बंडल में मात्रा अधिक होगी उपभोक्ता उसी को अधिमान देगा, जैसे अभी समझाए थे। अनधिमान मानचित्र। तो अब हम लोग समझेंगे अनधिमान मानचित्र कि अनधिमान मानचित्र क्या है। तो देखिए, सभी बंडलों पर उपभोक्ता के अभिमानों को अनधिमान वक्र समूह द्वारा दर्शाया जाता है। देखिए, सभी बंडलों पर क्या होता है कि उपभोक्ता के अधिमानों को अनधिमान वक्र समूह द्वारा दर्शाया जाता है, जैसा कि रेखाचित्र देखिए 2.5 में दर्शाया गया है। यहाँ पर देखिए अलग-अलग अनधिमान वक्र समूहों को दर्शाया है, इसे ही अनधिमान मानचित्र कहते हैं। इसे उपभोक्ता का क्या कहेंगे? अनधिमान मानचित्र। अनधिमान वक्र पर देखिए, इस वक्र में स्थित सभी बिंदु पर उस अनधिमान वक्र में जितने भी बिंदु हैं उन बंडलों को प्रतिनिधित्व करता है जिन्हें उपभोक्ता तटस्थ मानता है। कहने का मतलब ये हुआ कि अनधिमान वक्र पर जितने भी बिंदु स्थित होते हैं ये उन बंडलों को प्रतिनिधित्व करता है जिन्हें उपभोक्ता तटस्थ मानता है। अनधिमानों की एकदिशता का यह अभिप्राय है कि किन्हीं दो अनधिमान वक्रों के बीच ऊपर वाले बंडलों पर स्थित बंडलों को नीचे वाले वक्र पर स्थित बंडलों की अपेक्षा अधिमानता दी जाती है। देखिए, अगर हम यहाँ बात करें अनधिमान वक्र की एकदिष्टता का, अगर हम यहाँ पर अनधिमान वक्र के साथ समझें तो जो बंडल जो बंडल अनधिमान वक्र जो ऊपर में है, ऊपर के वक्र में, अनधिमान वक्र में अगर कोई बंडल स्थित है और अगर कोई बंडल नीचे अनधिमान वक्र में स्थित है तो उपभोक्ता ऊपर के अनधिमान वक्र में स्थित जो बंडल होगा उसे अधिक अधिमानता देगा, उसे अधिक प्रीफरेंस देगा उपभोक्ता। यानी कि यहाँ देखिए, नीचे वाले बंडल की तुलना में ऊपर के जो वक्र में अगर कोई बंडल है तो उपभोक्ता ऊपर को अधिक अधिमानता देगा, प्रीफरेंस देगा। तो देखिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है अनधिमान मानचित्र। देखिए ये क्या है, अनधिमान मानचित्र है। अनधिमान वक्रों पर अनधिमान वक्रों का एक परिवार, देखिए यहाँ पर बहुत सारे समूह है, इसका क्या नाम दिया गया है, इसका नाम दिया गया है अनधिमान वक्रों का एक परिवार। तो यहाँ तीर, ये देखिए ये बीच में जो तीर आया है तो तीर दिखाता है कि उच्च अनधिमान वक्र पर बंडल, जैसे कि जैसे जैसे ऊपर बढ़ते हैं तो उस पर अगर कोई बंडल है, यानी कि उच्च अनधिमान वक्र पर बंडल नीचे अनधिमान वक्र पर बंडल की अपेक्षा पसंद किए जाते हैं। मतलब ऊपर के वक्र में जो बंडल होंगे उसे पसंद किया जाता है। तो ये तीर दिखा रहा है कि जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे उन बंडलों का उपभोक्ता द्वारा अधिक पसंद किया जाता है। अब हम लोग समझेंगे अनधिमान वक्रों के लक्षण या विशेषताएं। तो देखिए अनधिमान वक्र की क्या विशेषताएं हैं उसे समझते हैं। तो देखिए पहला विशेषता, अनधिमान वक्र दाएं से बाएं नीचे की ओर ढलवा होते हैं। देखिए यहाँ पर दाएं से बाएं नहीं बल्कि बाएं से दाएं की ओर ढलवा होते हैं। ये देखिए, देखिए बाएं से दाएं की ओर ढलवा होते जाता है, ऐसा होना चाहिए। एक अनधिमान वक्र, देखिए फिर दाएं से बाएं नहीं बल्कि क्या होगा, बाएं से दाएं की ओर ढलवा होता है, जिसका अर्थ है कि अधिक एक्स वस्तु प्राप्त करने के लिए उपभोक्ता को वाई वस्तु की कुछ मात्रा का त्याग करना पड़ता है। मतलब एक्स वस्तु की अधिक मात्रा प्राप्त करने के लिए उपभोक्ता को क्या करना होगा, न वाई वस्तु की कुछ मात्रा का त्याग करना पड़ता है। यदि उपभोक्ता वाई वस्तु की कुछ मात्रा का एक्स वस्तु की मात्रा में वृद्धि होने पर त्याग अगर वो नहीं करता है तो इसका अर्थ होगा कि उपभोक्ता वाई की वस्तु वही अथवा अधिक मात्रा एक्स वस्तु के बदले अगर वो प्राप्त करता है तो होगा क्या, वह उच्च अनधिमान वक्र पर चला जाएगा। कहने का मतलब है कि एक्स की अधिक वस्तु पर यदि कोई उपभोक्ता वाई के वस्तु का त्याग नहीं करता है तो वो उच्च अनधिमान वक्र में चला जाएगा। अतः जब तक उपभोक्ता उसी अनधिमान वक्र पर अगर स्थित है, जब तक उपभोक्ता उसी अनधिमान वक्र में स्थित है तो केले के वृद्धि को, जैसे इधर देखिए, इधर एक्स तरफ अगर केला बढ़ रहा है तो उपभोक्ता को वाई की मात्रा कम करके क्षतिपूर्ति की जानी चाहिए। मतलब अगर एक्स, अगर एक्स की तरफ जो केला है अगर इसकी वृद्धि हो रही है और उसी, उसी अनधिमान वक्र में उपभोक्ता का उपभोक्ता स्थित है, उसी अनधिमान वक्र में अगर स्थित है तो उस अनधिमान वक्र में रहने के लिए आम की कुछ मात्रा को कम करके इस क्षतिपूर्ति को पूरा करना होगा। अब इस रेखाचित्र दो दशमलव छः को समझते हैं। तो देखिए, इसमें अनधिमान वक्र के ढाल का जिक्र किया गया है। तो देखिए, अनधिमान वक्र देखिए नीचे की ओर ढलवा होते जा रहा है, ठीक है, नीचे की ओर क्या हो रहा है, ढलवा होते हैं। अनधिमान वक्र केलों की मात्रा में वृद्धि आमों की घटती हुई मात्राओं से जुड़ी है। देखिए यहाँ पर ये जो अनधिमान वक्र है इसमें क्या है, केले को बढ़ते हुए दिखाया गया है। देखिए पहले शुरू में कितना था ना, एक्स वन एक्स टू पहले बंडल था, उसमें केले की मात्रा कितना बढ़ गई ना, डेल्टा एक्स वन। तो अब कितना हो गया केले की मात्रा, X one plus delta X one. किंतु यहाँ पर हुआ क्या, जब केले की मात्रा बढ़ गई डेल्टा एक्स वन, तो यहाँ पर आम की मात्रा में कमी हुई न कितना, न डेल्टा एक्स, देखिए यहाँ डेल्टा एक्स टू होगा, वहाँ एक्स वन लिखा है, डेल्टा एक्स टू। तो आम की मात्रा अब कितनी हो जाएगी न, X two plus delta X two, जो यहाँ परिवर्तन को दिखाया है। ये उस समय होगा जब केले की मात्रा में वृद्धि होगी, यानी कि कह सकते हैं यदि delta X one greater than zero होता है, यानी कि जीरो से बड़ा होता है, तब जाके ढाल इस प्रकार का बनेगा। तो दूसरी विशेषता की बात करते हैं, उच्च अनधिमान वक्र उपयोगिता के उच्च स्तर को प्रदान करता है। देखिए दूसरा विशेषता क्या बताता है कि ऊंचा अनधिमान वक्र है, अगर उच्च अनधिमान वक्र है तो वो वक्र अधिक उपयोगिता स्तर को प्रदान करता है। देखिए समझते हैं, जब तक एक वस्तु की सीमांत उपयोगिता धनात्मक होती है तब तक एक व्यक्ति सदैव ही उस वस्तु की अधिक मात्रा प्राप्त करना चाहेगा। देखिए, जब तक एक वस्तु की सीमांत उपयोगिता धनात्मक होती है तब तक व्यक्ति सदैव ही उस वस्तु की अधिक मात्रा प्राप्त करना चाहेगा, क्योंकि वस्तु की अधिक मात्रा संतोष के स्तर को बढ़ाएगी। वस्तु की मात्रा जितना अधिक होगी संतोष के स्तर को बढ़ाएगी। तो यहाँ देखिए, केले और आम के तीन विभिन्न संयोगों को दिखाया है, ए, बी तथा सी। देखिए यहाँ पर ए, बी, सी तीन संयोगों को दिखाया गया है, जो तालिका दो दशमलव चार में और रेखाचित्र दो दशमलव सात में यहाँ पर नीचे दिखाया गया है। तो देखिए, अगर हम पहले संयोग की बात करें तो देखिए पहले संयोग में क्या है कि केले की मात्रा एक है और आम की मात्रा दस है। दूसरे संयोग में देखिए केले की मात्रा दो है, आम की मात्रा दस है। तीसरे संयोग में देखिए केले की मात्रा तीन है और आम की मात्रा दस है। संयोग ए बी सी अगर हम तीनों में देखें तो आम की समान मात्रा है, सब में दस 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 है, तीनों में दस दस है, परंतु केले की मात्रा भिन्न है। ए में एक है, बी में दो है और सी में तीन है। तो संयोग बी ए की अपेक्षा उपयोगिता का उच्च स्तर प्रदान करेगा। देखिए ध्यान से, अगर हम ए संयोग और बी संयोग में बात करें तो बी अधिक उच्च स्तर का उपयोगिता प्रदान करेगा, क्योंकि देखिए समान केला है, नहीं आम की मात्रा समान है पर केले की मात्रा में वृद्धि है बी में, इसलिए बी उच्च स्तर का उपयोगिता प्रदान करेगा। इसलिए बी जो होगा ए की अपेक्षा एक ऊंचे अनधिमान वक्र पर होगा। इसलिए अगर हम दोनों का अगर हम वक्र बनाएंगे ए और बी का, तो बी क्या होगा, ऊंचे अनधिमान वक्र पर होगा और ए उसके नीचे अनधिमान वक्र पर होगा। तो इसलिए बी क्या होगा ना, ए की अपेक्षा एक ऊंचे अनधिमान वक्र पर होगा, अधिक संतोष को व्यक्त करेगा, और जितना ऊपर उठता जाएगा अनधिमान वक्र उतना अधिक संतोष को व्यक्त करेगा। इसी भांति अगर हम बात करें सी में, सी में क्या है कि बी की अपेक्षा अधिक केला है, इसलिए सी बी की अपेक्षा संतोष के उच्च स्तर प्रदान करेगा। मतलब देखिए सी जो होगा अब बी से कहीं अधिक संतोष प्रदान करेगा और ऊंचे अधिमान वक्र पर होगा। तो कह सकते हैं यहाँ पर कुल मिला के सबसे ऊंचे अधिमान वक्र पर कौन होगा, न सी। क्यों? क्योंकि देखिए सभी में आम की मात्रा समान है, तो केले की मात्रा जिसकी अधिक होगी वही ऊंचे अधिमान वक्र पर होगा, वही अधिक संतोष उपयोगिता प्रदान कराएगा।
अधिक आम अथवा अधिक केले अथवा दोनों की अधिक मात्रा वाले संयोग उच्च अनधिमान वक्र पर होंगे। देखिए, अधिक आम अथवा अधिक केले अथवा दोनों की अधिक मात्रा का जो संयोग होगा वो उच्च अनधिमान वक्र पर होंगे तथा उन संयोगों का प्रतिनिधित्व करेगा जो संतोष के उच्च स्तर को प्रदान करेंगे। बिल्कुल ही ये संयोग उसको प्रतिनिधित्व करेगा जो अधिक उच्च स्तर के संतोष को प्रदान करेगा। अब हम लोग तीसरे विशेषता पे आते हैं। तो देखिए क्या है तीसरा विशेषता, दो अनधिमान वक्र कभी एक दूसरे को नहीं काटते हैं। तो देखिए समझते हैं कि दो अनधिमान वक्र एक दूसरे को क्यों नहीं काटते। तो देखिए, एक दूसरे को काटते हुए दो अनधिमान वक्र परस्पर विरोधी परिणामों को दिखाएंगे। अगर दो अनधिमान वक्र एक दूसरे को काटता है तो वो विरोधी परिणाम को दिखाता है। इसे समझने के लिए हम चित्र दो दशमलव आठ जो यहाँ देखिए में दो अनधिमान वक्रों को एक दूसरे को काटने देते हैं। देखिए यहाँ पर कि क्या विरोधी परिणाम देते हैं, इसे समझने के लिए हम क्या करते हैं, इस चित्र में देखिए दो अनधिमान वक्र को काटते हुए दिखाया गया है। अब यहाँ देखिए, क्योंकि बिंदु ए तथा बी, अगर हम यहाँ दो बिंदु को देखें ए और बी, तो क्या पाते हैं कि ये एक ही अनधिमान वक्र आई सी वन में स्थित है। देखिए ये दोनों बिंदु कहाँ पर स्थित है, आई सी वन में स्थित है। तो संयोग ए तथा बी से समान संतोष का स्तर प्राप्त होंगे, क्योंकि, क्योंकि वो एक ही कर्व में आई सी वन में स्थित है, इसलिए ए और बी से समान स्तर का संतोष प्राप्त होगा। उसी प्रकार यदि हम बात करें ए तथा सी का, देखिए यहाँ पर बी नहीं बल्कि क्या होगा, ए होगा। इसी प्रकार हम बात करें ए तथा सी का, तो एक ही अनधिमान वक्र आई सी टू में स्थित है। ठीक है, तो ए तथा सी समान स्तर का संतोष प्रदान करेगा, यहाँ बी नहीं होगा ए होगा, इसलिए ए तथा सी क्या होगा, समान स्तर का संतोष प्रदान करेगा। इसका मतलब ए और बी समान स्तर, फिर ए और सी समान स्तर, इसका मतलब बी और सी भी समान स्तर होना चाहिए। तब इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि बिंदु बी तथा सी से भी समान उपयोगिता, इसकी जो उपयोगिता जो होगी समान होगी। मतलब अगर दोनों को देख के चलें तो हमें ये पता चलेगा कि बी और सी से उपयोगिता समान होनी चाहिए।
लेकिन यह स्पष्ट है कि विसंगत निष्कर्ष है, ये तो सही निष्कर्ष नहीं है, क्योंकि देखिए बी और सी में दोनों तो भिन्न भिन्न है। बी में देखिए ध्यान से, बी में अगर हम बात करें तो आम की मात्रा सात है और सी में बात करें तो आम की मात्रा पाँच है, तो ये तो विसंगत ही तो बता रहा है। उपयोगिता कैसे समान हो सकती है? ऊपर में है आपका आम की मात्रा जो है सात है, नीचे सी में देखिए आम की मात्रा पाँच है। जैसा कि बिंदु बी पर अगर आप देखें उपभोक्ता आम की अधिक मात्रा प्राप्त करता है। इस प्रकार बिंदु बी पर उपभोक्ता सी की तुलना में अधिक अपेक्षा यानी अधिक स्थिति की अपेक्षा होगी उसमें। बी में क्या बोल सकते हैं, अच्छी स्थिति है सी की तुलना में। अतः एक दूसरे को काटते हुए अनधिमान वक्र देखिए विसंगत को प्रकट कर रहा है, यानी विसंगत निष्कर्ष प्राप्त करते हैं हम लोग। इससे ये पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि दो अनधिमान वक्र एक दूसरे को नहीं काट सकते।